आज के हमारे इस video का topic why choke is used in tubelight, मतलब कि tubelight के अंदर चोक का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। दोस्तों आज का यह video इलेक्ट्रिकल के interview में भी हमसे कई बार पूछा जाता है, तो इस video के अंदर हम इस टॉपिक को समझने के साथ साथ interview में हमें क्या जवाब देना है उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो बिना ज्यादा देरी करे video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों tubelight में चोक क्या काम करता है और कैसे करता है इसको समझने के लिए सबसे पहले हम tubelight का एक वायरिंग डायग्राम बना लेते हैं जो कि काफी ज्यादा आसान होता है। सबसे पहले आपको सिर्फ एक ट्यूब बनानी है और ट्यूब के यहाँ पे दो पॉइंट इस साइड में रहते हैं और दो पॉइंट दूसरी साइड में रहते हैं, तो ये हमारी ट्यूब बन गई। इसके बाद में दोस्तों हमारे पास में दो चीजें और बचती है, एक होता है हमारे पास में स्टार्टर और दूसरा होता है हमारे पास में चौक। तो इसके अंदर हम सबसे पहले स्टार्टर को जोड़ लेते हैं। स्टार्टर के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमारी इस ट्यूब के किसी भी एक सिरे से हमें एक वायर को ले लेना है। अभी के लिए मान लीजिए हमारा एक स्टार्टर है और स्टार्टर का फिर बाद में जो दूसरा पॉइंट होगा उसको आपको हमारी ट्यूब के दूसरी साइड पर ले जाके किसी भी साइड जोड़ देना है। और ऐसा करते ही हमारा जो स्टार्टर है इस स्टार्टर की वायरिंग कंप्लीट हो गई। अब आखिरी में सिर्फ हमारे पास में चौक बचा है और इस चौक के कनेक्शन करते ही हमारी tubelight की वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों अब चौक का कनेक्शन कैसे किया जाता है ये काफी ज्यादा सिंपल है। अब हमें क्या करना है, इस tubelight को चलाने के लिए एक फेस और एक न्यूट्रल देना है। तो हम क्या करेंगे, tubelight के अंदर हमारे दो पॉइंट बच गए, एक ये नंबर वन और ये नंबर टू। तो हम न्यूट्रल तो डायरेक्ट जोड़ देंगे, ये मैंने इधर न्यूट्रल डायरेक्ट जोड़ दिया। अब बचा मेरे पास में फेस, तो फेस को मैं डायरेक्ट इस पॉइंट पे नहीं जोड़ूंगा। इसके पहले मैं यहाँ पे सीरीज के अंदर हमारा जो चौक है इस चौक को कनेक्ट कर दूंगा और इसके बाद में चौक का जो दूसरा पॉइंट है वहां से मैं फेस निकाल के हमारे इस tubelight में जोड़ दूंगा और ऐसा करते ही हमारे इस tubelight की वायरिंग कंप्लीट हो गई। इस वायरिंग को देख लेने के बाद में हम वापस हमारे टॉपिक पर आ जाते हैं कि आखिरकार हम यहाँ पे tubelight में चौक क्यों लगा रहे हैं, इससे हमें क्या फायदे मिल रहे हैं। तो दोस्तों tubelight में जो चौक लगे रहते हैं इसके हमारे मुख्य तीन उपयोग होते हैं, वो तीनों मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। इसके अगर हम सबसे पहले उपयोग की बात करें तो वह होता है choke limit the current flowing through the bimetallic contact of the starter during close condition of bimetallic contact. दोस्तों ये लाइन काफी ज्यादा डिफिकल्ट लग रही है लेकिन ये काफी ज्यादा आसान है। अगर आपने इसके पहले का मेरा एक video देखा था जिसके अंदर मैंने बताया था कि आखिरकार tubelight के अंदर स्टार्टर का क्या काम होता है, तो आप इस चीज को और भी अच्छे से समझ जाओगे। लेकिन अगर आपने वह video नहीं देखा है फिर भी मैं इस video के अंदर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों क्या होता है, जब भी हमारी इस tubelight को हम स्टार्ट करते हैं तो उस समय हमारी ये tubelight नॉर्मल उपकरण की तरह नहीं चलती है। नॉर्मल उपकरण की तरह जैसे अगर हम सौ वाट के बल्ब की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर फेस और न्यूट्रल देते हैं और ऐसा करते हैं हमारे उसके अंदर का एलिमेंट गर्म होता है और हमारा वो लैंप रोशनी देने लग जाता है। लेकिन दोस्तों tubelight के केस में ऐसा नहीं होता। Tubelight के केस में क्या होता है, ये जो tubelight के अंदर जो मेन ट्यूब होती है ना, जिसको हम फ्लोरेसेंट लैंप बोलते हैं, इसके अंदर जो गैस भरी होती है उस गैस को आयोनाइज होने के लिए हमारे स्टार्टिंग में हमें काफी हाई वोल्टेज की आवश्यकता होती है। सिंपल सी भाषा में बात करें तो हमारे पास में सिंगल फेज में तो सिर्फ दो सौ चालीस वोल्टेज है, लेकिन असलियत में इस गैस को आयोनाइज होने के लिए दो सौ चालीस से ज्यादा वोल्टेज, जैसे कि हजार वोल्टेज या इससे भी ज्यादा वोल्टेज की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों अब इस tubelight को इतने ज्यादा वोल्टेज हम किस तरीके से दें उसके लिए हम इस tubelight के अंदर एक स्टार्टर का उपयोग करते हैं और वह जो हमारा स्टार्टर होता है उस स्टार्टर के अंदर हमारा एक बल्ब लगाया जाता है जिसके अंदर हम स्टार्टिंग में शॉर्ट सर्किट कराते हैं और वह जब हमारी इस tubelight को स्टार्ट कराने के लिए हमारे स्टार्टर के अंदर शॉर्ट सर्किट कराते हैं तो हम सभी को पता है शॉर्ट सर्किट के कारण क्या होगा, हमारे करंट जो होगा उस करंट की मात्रा काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों यह जो चौक होता है इस चौक का पहला काम यही होता है, चौक क्या करता है उस समय जो करंट काफी ज्यादा मात्रा में फ्लो हो रहा है हमारे स्टार्टर के बाईमेटलिक कॉन्टेक्ट के अंदर उसको यह कंट्रोल करने की कोशिश करता है। तो पहला काम हमारे चौक का यही होता है। इसके बाद में सेकंड हमारे चौक का क्या काम होता है वह हम देख लेते हैं। तो दोस्तों चौक का दूसरा काम होता है choke is conjunction with the starter provide the high voltage necessary to switch on the tubelight during starting. अब इस लाइन का मतलब क्या है, तो काफी ज्यादा सिंपल सी बात है जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हमारी जो tubelight के अंदर जो मेन रोड होती है जिसको हम फ्लोरेसेंट लैम्प बोलते हैं उसको स्टार्टिंग में जलने के लिए हाई वोल्टेज चाहिए। तो अब इसको हाई वोल्टेज देने के लिए हम क्या करते हैं, मैंने अभी आपको बताया हम एक स्टार्टर को लगाते हैं और उस स्टार्टर के अंदर हम शॉर्ट सर्किट को करवाते हैं। तो दोस्तों वही चीज यहाँ पे लिखी हुई है, हमारा जो चौक होता है वह चौक हमारे स्टार्टर की सहायता लेकर हमारी tubelight को हाई वोल्टेज प्रोवाइड करता है। और यह किस समय करता है, तो यह हमारी स्टार्टिंग के समय करता है, क्योंकि हमारी इस tubelight की गैस को स्टार्टिंग में आयोनाइज होने के लिए, स्टार्टिंग में चलने के लिए हाई वोल्टेज की आवश्यकता होती है। तो वही चीज हमारा ये चौक करता है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना है यह चौक हमारे स्टार्टर की सहायता लेकर करता है। मतलब कि tubelight के अंदर जो हाई वोल्टेज आते हैं वो हमारे चौक और स्टार्टर इन दोनों की मदद से जाते हैं। अब इन दोनों पॉइंट के बाद में हम हमारे चौक के फाइनल और तीसरे काम के ऊपर बात कर लेते हैं। दोस्तों हमारे चौक का तीसरा और आखिरी काम होता है choke limit the current and voltage in the tubelight after the tubelight has become on. अब हमारी इस लाइन का मतलब क्या है, तो इस लाइन का मतलब सिंपल सा है, हमारा जो यह चौक होता है यह चौक हमारी tubelight जब एक बार स्टार्ट हो जाती है तो उसके स्टार्ट हो जाने के बाद में जो उसमें हाई वोल्टेज जा रहे थे और हाई करंट जा रहा था उससे ये लिमिट करता है। मतलब कि अब इस tubelight को रनिंग चलने के लिए कितने वोल्टेज की आवश्यकता है, सिर्फ उतने ही वोल्टेज इस tubelight के अंदर भेजता है। तो दोस्तों यही मुख्य चौक के तीन काम होते हैं। अगर आपको इस video को देखने के बाद अभी भी इस क्वेश्चन के बारे में कंफ्यूजन है तो इसके लिए बेहतर होगा कि आप एक बार tubelight में स्टार्टर को उपयोग क्यों करते हैं वह video को जरूर से देखिए। उस video के अंदर मैंने स्टार्टर क्या काम करता है यह भी बताया, साथ ही साथ हमारी tubelight की वर्किंग बताई है। तो वह video देखने के बाद में आपके इस टॉपिक से जुड़े और भी कई सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। वह video आपको इसी video के एंड स्क्रीन में सजेशन में मिल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कहीं ना कहीं कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। आपको ये video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो सर आप देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।